हलो, गुड वूनिंग फ्रेंड्स, तीस नॉम्बर दोजार उनीस की प्रिलिम सब्रेटर स्री में आपका श्वागत है, चलते हैं आज गी मारी न्यूज की तरफ, पहली जो न्यूज आए हाँ पे, वो आई है क्लाइमेट एमर्जेंसी के बारे में, न्यूज क्या है, वो हम इसमें तरके एक declaration है, जो कि climate को लेकर शो करती है, कि भी आप climate को लेकर कितने सजग हों, यह कि climate एमर्जेंसी है, वो यह बताती है कि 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 तरके से climate के आप q amp S in the plan हो यह से आपकी सिमेदारी है, कौन-कॉन से काम आप करने वाल है हो climate से निपढ़ने के के लिए जो climate change आज की टाम पर हो रहा है इसे निपढ़ने के लिए कौन-कौन साप action agenda लेने वाले हो जैसे देखो आपको बता कि हर एक गवर्मिंट है वह declaration जारी करती है कि हम climate change निपढ़ने के लिए प्लान लेख आएंगे और इस साल तक हम इतनी इतनी activities हैं वो पनाएंगे तो तो targets हैं वो सब रखे जाते हैं वो climate emergency के तहती रखे जाते हैं और वैसे देखो को clear definition नहीं है climate emergency के बारे में कि climate emergency होती क्या है बस normally अगर हम बात करें जो local way में use के जाती है उसका simple सा मतलब ही होता है कि 2030 तक एक carbon neutral country है वो बनना है तो देखो उनका emission लगातार बढ़ता जा रहा है और इसके वोज़से आप climate change ने पढ़ना काफी easy नहीं रह पाएगा news क्या है वो देखते है कंटेक्शन news या यह भी कि जो European Union है वो वर्ड की पहली ऐसी एक multilateral block बन गी है जिसने climate emergency को declare है वो किया है कि कि क्लामेट change को लगके काम है वो करने वाले हैं बाकि देखो ऐसा नहीं कि इससे पहले किसी country नहीं जारी कि है इससे पहले गर हम बात करें तो हमारे प्रोचिदेश बंगलादेश ने भी ऐसा प्लान है वो लगकिया है इनकी बंगलादेश ने भी climate emergency को declare किया है इसी की साथी Spain ने भी कि emergency को declare है वो कर रखा है ध्यानकता इंडिया ने भी climate emergency को declare नहीं किया है अब हम देखते हैं कुछ fake आगे देखो अगर climate emergency है तो इसको implement क्या जा रहा है तो इसकी parties गी meeting होने वाली है 25 वी conference of parties कहां पर होने वाली है वो होने वाली है इस्पेन में तो इस्पेन में जब अभी meeting होने वाली है 2 दिसंबर से start होने वाली है conference of parties गी 25 वी meeting है 25 summit वहाँ पर देखो focus किया जगा climate से और देखो यूरोप की जो कंटीज है वो environment या बोच सकते हो कि climate को लेके काफे ज़दा अलट है जैसे हमारी इंडिया में थो हमने कहीं नहीं देखा कि climate को लेके कोई लोग प्रोटेस्ट अगरा कर रहे हो environment climate की कोई खास बाते नहीं है वो लगा दिया गया मतलब वहाँ पर deforestation completely बेन हो किया गया है जबकि हमारे इंडिया में अभी आपको बता है इंडिया एक developing country है इसलिए environment जैसे जो को इतनी तवज्ज़ हो नहीं दी जाती है खर देनी चीओ एक अलग बात है बट अभी इसकी तरफ focus नहीं किया जाता है तो अभी इस्पेन में जो 2 दिसंबर को conference और पार्टिज की 25 मिटिंग होने वाली है तो उस मिटिंग में जो climate change हो रहा है इसकी तरह focus किया जाए इसके लिए climate emergency है वो European Union के द्वारा आप बोल सकते होगी डिक्लियर हो किगी है यह एक symbolic effect है ताकि जो वहाँ पर discussion की जाएगी उसमें environment के प्रती environment change हो रहा है climate change हो रहा है कैसे inspection लिया जाए किस तरगे से काम करना है किस तरगे से जो emission है carbon emission उसको काम करना है इन चीजों पर focus किया जाए इसके लिए है climate emergency declare की गई है next जो article है वो एह है ASEAN Dendrochronology Conference के बारे में तो क्या है ASEAN Dendrochronology Conference वो हम जानते हैं देखो पहली बात होए कि Dendrochronology है क्या देखो पहली बात होए कि Dendrochronology है क्या देखो जब भी किसी पेड का तनाया कारते हैं तो आप उसमें ऐसे layer by layer दिखती है ऐसे गोल गोल लेयर सी दिख study की जाती है और इन से पता लगा जा सकता है कि पेड कितना पुराना है कैसे atmosphere में रहा है पहले कैसा environment था हर चीज़ के बारे में यहां से पता चल सकता है तो science की वो branch जिसके दोरा पेड की इन सारी जो layers है गोल गोल लेयर दिखनी आपको इन सब को देखके है इन सब की study करके आगे explanation किया जाता है उस branch तो कहते हैं यहां पे dendron chronology तो अभी देखो जो ASEAN dendron chronology conference है वो पहली बार इंडिया में आयोजित हो रही है इसलिए यह news है वो important हो जाती है वैसे तो चठी यह conference है जबकि इंडिया में आयोजित होने वाली पहली है कहां पर आयोजित होगी यह बीरबल सानी इंस्टूट कहां पर लखनाव में बस important चीजी है कि dendron chronology है क्या दूसरी बात इंडिया में पहली बार ऐसी conference हो जितकी जारी है जैसा मैंने आपको बताया dendron chronology का मतलब है study of the tree ring मतलब पेड की जब आपको तने को काट ओगे तो उसमें layer by इसे goal wall दिखती है उनकी rings की study की जाती है उसे पता चलता है कि पेड है वो कितना पुरान है कैसे ecosystem में पहले रा है कौन-कौन से इसको problems हाई है problem का मतलब जैसे कि सूखा पड़ा है या फिर आप यह पता सकते हो कि काफी rainy motion था पहले किस तरिक का climate था इन सब की study है वो की जाती है तो उसी को लेक campaign loans क्या गया है UNICEF के द्वारा अब हमारे देश में UNICEF के साथ हमारे जो government है उसका आप उसको क्या है यूवा इंडिया loan campaign वगरा तो को नाम से प्रतला यूवा का मतलब यूथ यूथ की वाद आपकी जारी है अगर हम बात करें तो हमारे देश में 10 से 14 साल की age के जो यूथ है उनकी संख्या लगब 300 million महलब 300 million के आसपास हमारे देश में यूथ बच्चे है यूथ है जो की काफी ज़दा आप हो सकते हैं उनको skill की जरूरत है उनको empower करने की जरूरत है हर अरिया में तो यह जो यूआ जो जनरेशन अब अलिमिटेट के इनिसेटिव स्टार्ट किया गया है इसका target यह है कि हमारे देश में जो यूथ है वो इसी के साथ private sector इसी के साथ government और जो international और जो local organization है वो आपस में मिलके यूथ को promote करें यूथ को जो भी skills है जो provide करवानी है, education provide करवानी है, उनको empower करना है, उनको employment provide करना है, इन सब की तरह focus क्या जाए यहनि कि हमारे देश का जो demography dividend है आप बोल सकते हो कि हमारे देश की youth है इसको सही direction मिल सके इसके इसके लिए private sector, government sector, international और जो local organization है वो मिलके काम करें और इस दिसा में आगे कदम बढ़ाए इसके के लिए यह program हो जारी किया गया है, अब हम यहाँ पर जानते है UNICEF के बारे में, तो को UNICEF है ना, वो UN की एक important agency है, वच्छे तो जान रखाना UNICEF है क्या है एक fund है, यह आपको लगे कोई किस तरीख के हमला है, यह एक fund है वरसे, agency नहीं एक तरीख का fund है, जिसका starting में नाब था United Nation Children's Fund, बड़ बाद में इसका नाम है, वो चेंज कर देगा था United Nation International Children's Emergency Fund, इसकी दको शुरुआत की गिती, Second World War के बाद, हुआ क्या था, जब Second World War कम्प्लीट हुआ था, उसके बाद में काफी सारे लोगों के डेथ हुई थी, तो काफी ऐसे बच्चे थे, ओलो रोड में जो अनाथ हो गए थे, जिनको रिये विलेटेट करना था, उनके पास कोई फेसिलिटी नहीं थी, तो ऐसे बच्चों को या आप हो सकते हो कि उनको सपोर्ट प्रोइड करा जाए, जिनके पास ग्रहने को घर नहीं है, कोई भी तरह की फेसिलिटी उनको मुया नहीं करवा ग फेसिलिटी प्रोइड करवाने के लिए, इस फंड का निर्मान है, वो क्या गयता है, एक ट्रीक अगया है, हुमेंटेरियन और ड्लॉप्मेंट फंड है, जो कि यूथ के लिए बच्चों के लिए मैनली काम है, वो करता है, इसी के साथ अगर हम कुछ और फिक जाने की बात करें, तो इसका हेड कोर्टर है, वो है नियूएर्क में, नहीं लब यूएसेम इसका हेड कोर्टर है, देख इसके हैड वगरा कोण है, इतना इंपोड़न नहीं है, ये धान रकना, इसकी जो पेरेञ्ट ओरगनेशन है, वो है, यूनियर्टे नेशन जनल असेंबली, यह UNGA और इसे के सायदी United Nation Economic and Social Council है वो इसके जो administration के और बाकी काम है उन सब को सभालती है तो द्यान रखना United Nation General Assembly और United Nation Economic and Social Council है या बोच सकते हो कि इसकी parent organization है UNICEF को 1965 में Global Peace Prize से भी नवाज आ गया था क्योंकि इन्होंने बच्चों के लिए काफी अच्छा काम किता है इस fund ने और इसकी जगह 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 पर रिजनल आप बोच सकते हो कि office वगड़ा भी है Manally developing countries का जदा focus रहता है क्यों क्यों developing countries में भूक मेरी या बच्चों पर कम focus किया जाता है इसलिए वहाँ पर UNICEF बहुत ही अच्छे से काम है वो करता है इंपोरेंट चीज़ यह है UNICEF को fund कहां से मिलता है बखो UNICEF को को वैसे fund है वो मिलता है सारा voluntary basis पर यह नहीं यह तो government प्रवाइड कर आती है लग लग countries भी यह फिर जो organization है प्राइवेट गो organization है वो funding देते हैं United Nations General Assembly है और United Nations Economic and Social Council के इंतरित के काम है वो करता है है क्या एक तिकर का यह फंड है नेक्स आर्टिकल है वो है यहाँ पर supplementary grant के बारे में दोको supplementary grant है क्या इसके बार में UPSC पूछ सकती है दूसरा यह पूछ सकते कि supplementary grant के बारे में हमारे constitution में mention है या नहीं है दोको पहली बा उसमें clear mention किया गए है कि supplementary grant, additional और access grant है वो परमलकुन की आप बोल सकते के अनुमतिय वो ली जा सकती है इसी के साथ ही सविधान के article 116 में mention किया गए है कि vote on account, vote of credit, देखो यहाँ पर vote on account के क्या मतलब होता है खुछ धान है आपको, vote on account का simple सा मतलब यह होता है देखो normally क्या ह होता है कि budget है पहले आपको पता कि फरूरी के end में पेस के जाता था और जब budget की सारी process सब कुछ complete होता था ना, वो काम जाके complete होता था मैं में, मतलब में end तक सारा काम complete होता था जबकि हम जानते कि financial year है, वो तो एक अप्रेल से start हो जाता है, तो भई पैस जो financial year है, मतलब एक अप्रेल से start हो रहा है, जबकि आपका budget का सारा काम खतम हो रहा है, मैं end तक, तो दो मीने का gap हो गया ना, मोटा मोटा, अप्रेल का पूरा मीना चला गया और मैं, इन दो मीनों में government चलाने के लिए, देखो government के खरचे होते हैं, बहुत सारे काम होते हैं, scheme वगरा सब लिए, वो पैसा कहां से हैगा, तो उस पैसे को निकालने के लिए, vote on account method का यूज है, वो किया जाता है, कि भई, आप दो मीने के लिए पैसा निकाल लो, दो मीने के लिए कितना पैसा मिलता है, इसमें ऐसा नहीं कि आप सारा fund ले सकते हो, जितना budget का सारा, नहीं, total budget का 1 by 6, क्योंक अब जून से तो आगे, normally continue life है, वो चल रही होती है, उसी तरकी से supplementary grant क्या होती है, supplementary grant वो है, कि भई, आपको जो fund मिला है, जैसे मालों की कोई भी ministry को fund दिया गया है, कि इस साल दिया है, science and take ministry example ले लो, कि science and take को इस बार fund दिया है, मालों 10,000 कर रोपे, और जब कि science and crore के प उसी तरिके से supplementary grant की demand है, वो की जाती है, इसमें फिर parliament है, वो decide करती है, कि हाँ पर grant है, दी जाएगी, नहीं जाएगी, ऐसा गो जोरू ही है, कि grant provide ही करवाएजए, तो अभी हमारे finance minister है, निरमला सितरनमन, उन्होंने इसकी demand है, वो की है, तो उसी को लेके यहाँ पर article publish किय किया गया है, पहली बात तो यह, कि सविधान में इसके बारे में clearly mention किया गया है, और अगर हम बात करें हाँपी important fact, कौन से article में, वो भी हमने discuss किया, article 115 में, और यह बात किया है, एक effect यह, कि यह जो ऐसे supplementary grant है न, यह parliament में पास करवानी होती है, parliament में present करनी होती है, और financial year के अंदर-अंदर ही, मतलब अभी जो financier चल रहा है हमारा 2019-2020, तो अप्रेल जो, sorry, आप उचातों कि 30 मार्श 2020 से पहले-पहले इस्तर की grant है, वो clear करवानी होती है, 2020 के बाद नीच लेगी, 2020 के बाद तो अगला session स्टार्ट हो जाएगा मार्श के बाद, तो उसमें आगे की बा पर्टी के बाद की जारी है, यहां पर फोकस करेंगे, आज के आर्टिकल ने स्टेट पार्टी के बारे में, क्यों, क्योंकि न्यूज या आई है, कि हर्याणा में एक पार्टी है, जन्हाएक जनता पार्टी, तो इसको अभी election commission of India ने स्टेट पार्टी का दरजा है, वो द के जाता है, election commission of India के दोरा, इसमें तू तू मैं नहीं चलती, election commission of India ने कुछ criteria रखे हुए है, उसके बैसे पार्टी को डिशाइड के जाता है, कि कौन सी पार्टी स्टेट पार्टी है, कौन सी पार्टी नेशनल पार्टी है, चलो आप यह बताओ कि हमारे देश में भी कितन नेशनल पार्टी है, कौन-कौन सी है, तको हमारा सेविधान को जो एक्ट है, रिपर्जेंटेशन ओप पीपल एक नैंटीन फिप्टिवन, उसके सेक्शन 29-A में क्लियर मेंचन किया गया है, कि पोलिटिकल पार्टी है, उनका रजिशन है, वो election commission of India के अंडर है, वो क्या जाएगा, इसकी जिम्यादारी है, वो रहती है, तो आज हम यह जाने की कोशर करेंगे, इस article में, कि कौन सी पार्टी, state party होगी, या फिर state party बनने के लिए, क्या-क्या qualification है, वो होती है, तो एक एक हम qualification को discuss करने वाले हैं, तो दोकर qualification की बात करें, तो मैं लिप 5 qualification है, अगर न जितने भी वोट पढ़े हैं, जनरल election की बात की जारी है, मतलब state के जो election हो रहे हैं, उसमें total जितने वोट पढ़े हैं, उनका 6% वोट मिल हो आपको, खलस में, आपने कोई भी दो सीटे जिती हूँ, तो आपको state party का दरजा दे दिया जाएगा, दूसरी बात देखते हैं, अगर यह आपने fulfill नहीं की तो दूसरी condition हो रहे हैं, दूसरी condition ही हो सकती है, कि जितने भी valid वोट हैं, अब बात की जारी है यहाँ पे लोगसभा election की, कि लोगसभा election में हो रहे हैं उसमें से आपको valid वोटों का 6% वोट जीतने हैं, और कम से कम एक लोगसभा की seat आपको जीत मतलब जितने भी seat हैं आपके state में, उसके 3% seat जीत लो या फिर 3 seat जो भी ज्यादा है वो जीतना है, ऐसा नहीं है कि जिसे आपके state में 100 seat हैं, आपको 3% जीतने हैं 100 का, तो मतलब 3 seat हो गई, तो आप 3 seat जीतके ठीके काम चला लिया, बट अगर मालो कि आपके state में 200 seat हैं, तो 200 का 3% कितना हुआ, 6 seat हैं, तो अब आपको at least 3 seat जीतके जीतके दिखानी होगी, तब भी आपके party को state party का दर्जा दिया जाएगा, देखो clear mention क्या गया है, या तो आप 3% seat जीतो, या फिर 3 seat जीतो कम से कम, बट यहाँ पर आगे भी देखो लिखर का condition, कि जो भी ज़्यादा हो होता है, चोथी condition के हैं, या चोथी qualification, वो यह रखी गी है, कि हर जो लोगसभा की party या लोगसभा की election होते हैं, लोगसभा में कितनी seat हैं, उसी के आधार पे आपको क्या करना है, हर 25 में से एक seat आपकी party की होनी जीए, मैंलब आपकी से पार्टी है, XYZ, और लोगसभा में seat है मालो, 300, तो हर 25 में से एक seat है, वो आपकी होनी जीए, मैंलब 25 seat है किसी और party हो सकती है, एक seat आपकी होनी जीए, तो इस तरके से 300 में कितनी seat है, वो आपकी होनी जीए, यह एक method है, वो अरका गए है, state party के लिए, एक method ये भी है, कि भाई, लोगसभा election में जितने भी vote पड़ लिए यह 8% vote हैं, वो आपकी party के नाम पे आए हैं, इसका मतलब आपकी party है, वो एक state party है यह कुछ criteria है, कि भाई कौन से party state party बन सकती है, तो एक बार आप इनको revise कर लेना, कौन-कौन से यह आपफे factors हैं, वो दिये गए हैं यह थी देखो, वैसे आज की हमारी discussion, अब एक बार जल्दी से revise करते हैं सबसे पहले हमने climate emergency के बार में जाना, कि climate emergency क्या है, एक तरिके के declaration है, कि हम climate emergency निपटने के लिए climate से निपटने के लिए किस तरिके actions plan है, वो लेने वाले हैं इसके बाद में हमने जाना कि European Union ने climate emergency को डिकलियर किया है, क्यों? क्योंकि अभी conference जो party, जो meeting होने वाली है, उस पे climate change पे focus करवाने के लिए बाद में हमने जाना कि 26th जो ASEAN Denonology जो conference है, वो आयजित की जारी है इंडिया में, तो उसी को लेकिए news आई है, इसके बाद ही हमने UR, जो generation unlimited initiative है, उसके बाद में जाना, इसी के साथ हमने UNICEF के बाद में जाना, जो की एक Children's के लिए emergency fund बना गया है United Nation General Assembly और ECOSOC के अंडिया आता है फिर हमने यहाँ पे supplementary grant के बाद में जाना, कि supplementary grant क्या होती है vote on account है, वो क्या होता है इसके बाद में हमने registration और political party के बाद में जाना, कि कौन सी party, state party होती है state party होने के लिए क्या-क्या qualification है यह थी आज़ी हमारी complete discussion तो फिल्हाल के discussion में इतना ही है तो thank you, thank you much for discussion